चलिए अब हम आपको मशीन स्टार्ट करके दिखाएंगे। चेनसो मशीन हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा है तो ऊपर में आपको एक स्क्रू दिख रहा होगा, इसे आप स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा टाइट कर लें। उसके बाद आप मशीन को फिर से स्टार्ट करके देखें। ये जो स्क्रू को मैंने टाइट किया ये एस्केलेटर स्क्रू है। मशीन हमारा स्टार्टिंग का मोमेंट बना रहा है बट हमारा जो मशीन है वो स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो स्प्रिंग के ऊपर हम चैन कैचर लगाएंगे। इस तरह से चैन कैचर को लगाकर 4 mm का अलेंकी बोल्ट है, 4 mm का अलेंकी बोल्ट लगाकर 4 mm अलेंकी से टाइट कर दें। चैन कैचर लगाने के बाद हम डस्ट कवर को लगाएंगे। डस्ट कवर जितना भी आपने यहाँ पर खोला है उसको इस तरह से लगा लें। ये डस्ट कवर है।
आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैं कौन सा मशीन का रिपेयरिंग वीडियो बनाऊं। आप जिस पर ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा।
अब हम फ्लाई व्हील को फिट करने वाले हैं। फ्लाई व्हील को फिट करने से पहले यहाँ पर की आप देख रहे होंगे हमारे हाथों में, की को आप इस तरह क्रैंक में लॉक कर लें। उसके बाद आप फ्लाई व्हील को लगाएं और नट को टाइट करें। फ्लाई व्हील को आप जब भी लगाएं, लगाने के बाद आप हाथों से घुमाकर इसे चेक कर लें। फ्लाई व्हील को आप जब भी लगाएं, लगाने के बाद आप इस तरह से फ्लाई व्हील को घुमाकर चेक कर लें, साथ में क्रैंक घूमना चाहिए। कई बार क्या होता है कि जब आप फ्लाई व्हील को लगाएंगे तो आपका जो की है वो गिर जाएगा। तो फ्लाई व्हील को आप जब भी लगाएं, लगाकर हाथों से घुमाकर चेक कर लें, क्रैंक घूमना चाहिए। उसके बाद ही आप नट को टाइट करें। नट को टाइट करने के लिए हमारे पास है तेरह नंबर का रिंग रेंच। तो इस तरह से रिंग रेंच लेकर या आपके पास गोटी रेंच है तो आप गोटी रेंच से भी टाइट कर सकते हैं। फ्लाईव्हील को लगाने के बाद आप नट को फुल टाइट कर ले, रिंग रेंच से या गोटी हैंडल से, जो भी आपके पास है उससे फुल टाइट कर ले। ये देखिए हमारे हाथों में यह है टरबाइन। टरबाइन को इस तरह से लगाना है। टरबाइन को लगाने के बाद हाथों से घुमाकर आप इस तरह से अच्छे से बैठा लें। उसके बाद आप नीडल बैरिंग को लगाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है नीडल बैरिंग। नीडल बैरिंग को इस तरह से लगा लें। और ये है क्लच सेल, तो क्लच सेल को इस तरह से लगाकर और हाथों से घुमा लें। क्लच एडजस्टिंग वॉशर आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से वॉशर को फिट करें। अब आपको यहाँ पर लगाना है क्लच। क्लच को आप इस तरह से फिट करके उसके बाद आप टाइट करें क्लच को घुमा घुमा कर। तीर मार का आपको जिधर दिख रहा है आप वो साइड अगर घुमाएंगे तो आपका जो क्लच है वो खुल जाएगा, और अगर आप इस तरफ से घुमाएंगे ऐसा तो ये टाइट हो जाएगा।
अब आपको यहाँ पर टाइट करना है क्लच को। तो क्लच को आप जब भी टाइट करें, एक रड ले लें और एक हथौड़ा, इसे आप ठोक कर टाइट करें क्लच को। इस तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन कर लें। क्लच को आप जब भी टाइट करें फुल टाइट कर लें, क्योंकि अगर आप फुल टाइट नहीं करेंगे और आप इस तरह से चलाएंगे तो क्लच जो है वो खुल सकता है, इसलिए क्लच को आप फुल टाइट करें। और ये रहा इग्निशन कॉइल, हमारे हाथों में आप जो देख रहे हैं ये है इग्निशन कॉइल। इग्निशन कॉइल को आप जब भी सेट करें ध्यान से देखकर सेट करें। फ्लाईव्हील में इस तरह से मैग्नेट आपको मिलेगा, जहां पर आपको मैग्नेट मिलेगा आप एलेंकी से इस तरह टच करके देख लें। मैग्नेट जहां पर भी होगा वहां पर आपको एक विजिटिंग कार्ड लगाना है। विजिटिंग कार्ड लगाने के बाद कॉइल को इस तरह से बैठा लें। बैठाने के बाद आप कॉइल को टाइट करें। यहां पर इग्निशन कॉइल में जो बोल्ट लगा हुआ होता है वो एलेंकी बोल्ट होता है। 4 mm का Allen key bolt, small Allen key bolt यहाँ पर दोनों को फंसाना है पहले, उसके बाद आपको फुल टाइट करना है। दो एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट कर लें, उसके बाद आप विजिटिंग कार्ड को बाहर निकालें। जब भी हम विजिटिंग कार्ड को बाहर इस तरह से निकालेंगे उसके बाद हम फ्लाईव्हील को हाथों से घुमाकर चेक करेंगे। इग्निशन कॉइल में सटा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर इस तरह से सटा हुआ रहेगा तो इग्निशन कॉइल और फ्लाईव्हील दोनों को डैमेज कर देगा, तो आप इसका ध्यान रखें और इसे अच्छे से चेक करें घुमाकर। यहाँ पर आपको स्टार्टर कवर को फिट करना है। ये जो आप ब्लैक वाला स्टार्टर कवर देख रहे हैं, उसके बाद आपको स्टार्टर को इस तरह से लगाना है। स्टार्टर को इस तरह लगाने के बाद आप खींच कर देख लें। स्टार्टर को आप जब भी खींचेंगे तो आपका जो फ्लाई व्हील है वो घूमने लगेगा। उसके बाद आप बोल्ट को फंसाएं। यहाँ पर भी आपको 4 mm का एलेंकी बोल्ट मिल जाएगा, 4 पीस। चारों एलेंकी बोल्ट को आप पहले एलेंकी से फंसा लें, उसके बाद आप फुल टाइट करें। चारों बोल्ट जब हमारा टाइट हो जाए तो उसके बाद हम स्टार्टर को खींच के इस तरह से चेक कर लेंगे। साथ में फ्लाईव्हील घूमना चाहिए, तो फ्लाईव्हील हमारा घूम रहा है और स्टार्टर अच्छे से लग चुका है। इग्निशन कॉइल का वायर कटा हुआ है तो इस तरह से हम टैपिंग कर लेंगे। टैपिंग करने के बाद स्विच ऑन करेंगे, उसके बाद हम करंट को चेक करेंगे स्पार्क प्लग में। यहाँ पर हम इग्निशन कॉइल में करंट चेक करने वाले हैं। करंट चेक करने से पहले हम स्विच को इस तरह से ऑन कर लेंगे। स्पार्क प्लग को हमने क्लीन कर लिया है। स्पार्क प्लग में लगा हुआ कार्बन को आप अच्छे से क्लीन कर लें, उसके बाद आप करंट को चेक करें। स्पार्क प्लग को प्लग कैप में इस तरह से लगाएंगे। लगाने के बाद हम प्लास से पकड़ लेंगे। अगर हाथों से आप पकड़ेंगे तो आपको करंट लग सकता है।
प्लास से पकड़ने के बाद जब आप स्टार्टर को खींचेंगे और सिलेंडर असेंबली के पास स्पार्क प्लग को रखेंगे तो आपका जो स्पार्क प्लग है वो करंट देने लगेगा। स्पार्क प्लग में हमारा करंट आ रहा है तो स्पार्क प्लग हमारा बिल्कुल सही है। स्पार्क प्लग को हम जब भी फिट करेंगे पहले हाथों से स्पार्क प्लग को पूरा चढ़ा लेंगे फुल गुना, उसके बाद हम प्लग रेंच से प्लग को टाइट करेंगे। स्पार्क प्लग को प्लग रेंच की मदद से स्पार्क प्लग को फुल टाइट कर लें। उसके बाद आप प्लग कैप को इस तरह से लगा लें। अब मैं आपको मशीन स्टार्ट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर हमारे पास है पेट्रोल और ये है टूटी ऑयल। ये टू स्ट्रोक इंजन है, तो टू स्ट्रोक इंजन में हम जब भी पेट्रोल डालेंगे पेट्रोल के साथ में टूटी ऑयल मिक्स करेंगे। एक लीटर पेट्रोल में आपको 40 एम एल टूटी ऑयल डालना है। मैं फिर से एक बार आपको बता देता हूँ, वन लीटर पेट्रोल में 40 एम एल टूटी ऑयल डालना है। और अगर आप हाफ लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं तो आपको 20 एम एल टूटी ऑयल डालना है। ये है फ्यूल टैंक। फ्यूल टैंक को आप प्लास से इस तरह से खोल लें। उसके बाद आप पेट्रोल को डालें और पेट्रोल डालने के बाद फ्यूल टैंक को आप फुल टाइट कर दें प्लास से। चलिए अब हम आपको मशीन स्टार्ट करके दिखाएंगे। चेनसो मशीन हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा है तो ऊपर में आपको एक स्क्रू दिख रहा होगा, इसे आप स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा टाइट कर लें। उसके बाद आप मशीन को फिर से स्टार्ट करके देखें। ये जो स्क्रू को मैंने टाइट किया ये एस्केलेटर स्क्रू है। मशीन हमारा स्टार्टिंग का मोमेंट बना रहा है बट हमारा जो मशीन है वो स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो प्लग कैप को भी अच्छे से टाइट कर लेंगे, प्लग कैप ढीला नहीं होना चाहिए। चलिए फिर से एक बार मशीन को स्टार्ट करके देखते हैं। चेनसो मशीन हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा है तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है एल स्क्रू और ये है एच स्क्रू। यहाँ पर हम सबसे पहले एल वाला जो स्क्रू है उसे हम चेक करने वाले हैं। एल वाला स्क्रू को आप देख सकते हैं, यहाँ मैं आपको स्क्रू ड्राइवर से दिखा रहा हूँ, ध्यान से आप यहाँ पर देखें। स्मॉल स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम स्क्रू को मिलाएंगे। एल स्क्रू को आप देख सकते हैं यहाँ पर, ध्यान से आप देखें एल स्क्रू को मैं किस तरह से सेट कर रहा हूँ। एल स्क्रू में स्क्रू ड्राइवर लगा हुआ है और यहाँ पर एल वाले स्क्रू को मैंने दो बार टाइट कर दिया। अब यहाँ पर हम सेट करने वाले हैं एच स्क्रू को। एच स्क्रू को आप देख सकते हैं, मैं आपको स्क्रू ड्राइवर से दिखा रहा हूँ। एच स्क्रू को भी हम दो बार इस तरह से ढीला कर लेंगे। उसके बाद हम मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लें। इसी तरह का मैं वीडियो डालते रहता हूँ चैनल पर।
एल और एच स्क्रू मिलाने के बाद हमारा मशीन स्टार्टिंग का मोमेंट बना रहा है, बट हमारा मशीन स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। यहाँ पर हम फिर से स्क्रू को मिलाने वाले हैं। ध्यान से आप देखें, यहाँ पर एच स्क्रू को मैं टाइट कर रहा हूँ दो बार। यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर फिर से एक बार हम एल वाला स्क्रू को दो बार ढीला करेंगे। दो बार ढीला करने के बाद हम मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। ट्विनिंग को सेट करने के लिए आपके पास स्मॉल स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए और अगर नहीं है तो आप स्मॉल स्क्रू ड्राइवर ख़रीद लें। चेनसो मशीन स्टार्ट होने के बाद बहुत ज़्यादा रेस होता है तो आपको ऊपर में एक स्क्रू दिखेगा। उस स्क्रू को अगर आप ढीला करेंगे तो आपका जो एस्केलेटर है वो कम हो जाएगा और मशीन स्लो हो जाएगा। जैसा कि देखा आपने, मशीन स्टार्ट करने के बाद मैंने ट्विनिंग को कम किया और मशीन जो है वो स्लो हो गया। ये आप हमारे हाथों में जो देख रहे हैं ये है साइलेंसर। साइलेंसर लगाने के बाद हम मशीन एक बार फिर से स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे। पुराना वाला साइलेंसर गैस्केट देख सकते हैं डैमेज हो चुका है। यहाँ पर हम नया साइलेंसर गैस्केट लगाने वाले हैं। पुराना वाला साइलेंसर गैस्केट अगर डैमेज है या कटा हुआ है तो आप एक नया साइलेंसर गैस्केट लगा दें। साइलेंसर गैस्केट अगर डैमेज रहेगा तो मशीन बहुत ज़्यादा साउंड करेगा। वैसे में आप नया साइलेंसर गैस्केट लगा दें, साउंड कम हो जाएगा। साइलेंसर को आप जब भी फिट करेंगे नीचे में आपको दो एलेंकी बोल्ट मिलेगा। दोनों एलेंकी बोल्ट को आप पहले फंसा लें एलेंकी से। उसके बाद आपको ऊपर में आठ नंबर का दो नट मिलेगा। दोनों को आप टी रेंज से पहले टाइट कर लें। उसके बाद आप दोनों एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट कर दें। फिर से एक बार आपको मशीन स्टार्ट करके मैं दिखाऊंगा। अगर आपने Part 1 और Part 2 Video नहीं देखा है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं दोनों का लिंक डाल दूंगा, Part 1 और Part 2। लिंक पे क्लिक करके आप Part 1 और Part 2 Video देख सकते हैं। आई बटन में भी इसका लिंक दे दूंगा, आई बटन पे भी क्लिक करके आप Part 1 और Part 2 Video देख सकते हैं।